दोस्तों, ज़्यादातर मशीनों का ये होता है कि अगर आप चारा काट रहे हैं तो चारा जो डिस्टेंस होती है, मतलब वो बहुत करीब गिरता है, कितनी भी स्पीड में आप चला लें। तो ये समस्या जो है अक्सर देखने को मिलती है मशीनों में, और इसमें से कोई ऐसा पंखे का सिस्टम नहीं होता जिससे स्पीड और डिस्टेंस बढ़ाई जा सके। तो इसके लिए एक देसी जुगाड़ है और उस जुगाड़ को करने से आप किसी भी मशीन में ये सेटअप कर सकते हैं। इससे आपकी दूरी बढ़ जाएगी और चारा एक जगह इकट्ठा नहीं होगा, काफ़ी दूर जाके गिरेगा। तो ये सेटअप मैं आपको बताने वाला हूँ। इसके लिए मुझे करना एक काम है कि मैं कैबिनेट खोलता हूँ इसका। ये लीजिए, कैबिनेट खुल गया साहब। और आपको मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस मशीन में मैंने क्या ऐसा सेटअप कर रखा है जिसकी वजह से मेरा चारा काफ़ी दूर जाके गिरता है। तो इससे चारे का ढेर इकट्ठा भी नहीं होता और आराम से आप काफ़ी देर तक चारा काट सकते हैं, काफ़ी मात्रा में चारा काट सकते हैं। तो आप ध्यान से देखेंगे तो देखिए, ये जो पट्टी है इस व्हील पे आ, हमारे सर्विस इंजीनियर ने आकर के ये सेटअप किया था। तो ये व्हील पर ये पट्टी ऐसी ही देखिए, ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो पट्टियाँ लगाई गई हैं और दो पट्टियाँ ये देखिए, एक ये है और एक ठीक इसके सामने ध्यान से देखेंगे तो वो रही। तो ये दो पट्टियाँ हैं जिस जो फ़ैन का काम करती हैं, पंखे का काम करती हैं और चारे को आपको काफ़ी दूर तक फेंकने में मदद करती हैं और आसानी से एक जगह ढेर नहीं बनता। तो ये आ, आप किसी भी बिल्डिंग मशीन पर जा कर के इस तरह से एक थिकनेस देख लीजिए, बहुत ज़्यादा नहीं, ताकि आपके इस बॉडी में टच ना करे। उतनी थिकनेस की आप पट्टी, जितना स्पेस हो उसके हिसाब से आप इसको कटवा के और इस तरह से इसको वेल्ड करा लीजिए। ये देखिए, ये तिकोना यहाँ पे वेल्ड कर दिया गया है, पक्की वेल्डिंग कर दी गई है चारों तरफ से अच्छे से, और इसी व्हील पे उन्होंने सेट कर दिया है ताकि ये जो है आपके पंखे का काम करे और ये आराम से चारे को दूर तक फेंकने में आपकी मदद करे। तो ठीक है दोस्तों, जल्दी मिलते हैं एक और वीडियो में, ताकि आपको चराकुट्टी मशीन से रिलेटेड और भी जानकारियाँ मैं दे सकूँ, खास करके इस सीरीज़ में। धन्यवाद।